वेलकम दोस्तों, स्वागत है नए वीडियो में। आज बात करेंगे Kotak Mahindra bank versus HDFC bank, दोनों बैंकों में से बेस्ट बैंक कौन सा है। दोस्तों अगर आप सेविंग बैंक अकाउंट ओपन करने के बारे में सोच रहे हैं तो अगर नियरेस्ट में अगर आपका कोटक महिंद्रा बैंक या फिर hdfc bank है तो दोनों में से कौन सा बेस्ट बैंक है, किसमें आपको बेटर सर्विसेज मिलता है, वो सारा कुछ इस वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो दोस्तों ये दोनों प्राइवेट बैंक है और दोनों बैंकों में आपको ऑनलाइन अकाउंट ओपन करने का फैसिलिटी मिलता है, यानी कि घर बैठे आप अपने मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन खाता खोल सकते हैं, कोटक महिंद्रा बैंक में भी और hdfc bank में भी। अगर दोनों बैंकों की जीरो बैलेंस अकाउंट की बात करें तो कोटक महिंद्रा बैंक आपको जीरो बैलेंस अकाउंट प्रोवाइड करता है, Kotak eight one one zero balance account. वहीं पे hdfc bank की बात करें तो hdfc bank में ऑनलाइन खाता खोलते हैं तो आपको जीरो बैलेंस अकाउंट का सुविधा नहीं मिलता है, यानी कि पैसे मेंटेन करना होगा अपने खाते में। अगर आप मेंटेन नहीं करेंगे तो आपके खाते से पैसे हर मंथली वाइज कटते रहेगा। और कोटक महिंद्रा बैंक में अगर आप खाता खोलते हैं तो इसमें आपको पैसा रखने की ज़रूरत नहीं है, ये जीरो बैलेंस अकाउंट है और जीरो बैलेंस में इसको आप ऑपरेट कर सकते हैं। दोनों बैंकों की इंटरेस्ट रेट यानी ब्याज दर की बात करें तो कोटक महिंद्रा बैंक में आपको मिलता है चार प्रतिशत का ब्याज सालाना, वहीं पे hdfc bank में आपको मिलता है तीन प्रतिशत का ब्याज सालाना। जो भी ब्याज आपका बनता है वो क्वार्टरली बेसिस पे आपके खाते में क्रेडिट कर दिया जाता है, कैलकुलेट होता है एनुअल बेसिस पे, लेकिन क्वार्टरली यानी कि हर तीन तीन मंथ में आपके अकाउंट में जो भी जितना भी पैसा रखेंगे हर एक तीन तीन मंथ में जो भी आपका इंटरेस्ट बनेगा वो आपके बैंक अकाउंट में भेज दिया जाता है। दोस्तों अगर वर्चुअल डेबिट कार्ड के बारे में बात करें तो कोटक महिंद्रा बैंक में आपको एक वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिलता है, जिससे आप तुरंत ही फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम में उसको डाल के आप कहीं पे भी पेमेंट कर सकते हैं, यूपीआई रजिस्टर कर सकते हैं। वहीं पे दोस्तों hdfc bank में अगर आप ऑनलाइन खाता खोलते हैं तो कोई भी आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड देखने को नहीं मिलता है। अब दोस्तों अगर दोनों बैंकों की फिजिकल डेबिट कार्ड के बारे में बात करें तो कोटक महिंद्रा बैंक में आपको वीज़ा की तरफ फिजिकल डेबिट कार्ड मिलता है, जिसका चार्जेस अभी है दो सौ निन्यानवे रुपये प्लस में एटीन परसेंट जी एस टी। वहीं पे hdfc bank का जो फिजिकल डेबिट कार्ड है वहाँ पे आपको अलग-अलग तरह तरह के डेबिट कार्ड देखने को मिलता है। मिलेनिया डेबिट कार्ड है, प्लेटिनम डेबिट कार्ड है। तो जनरली ऑनलाइन अकाउंट ओपनिंग पे आपको मिलेनिया डेबिट कार्ड मिलता है, जिसका चार्जेस है पाँच सौ रुपये प्लस में अठारह परसेंट जी एस टी। दोस्तों दोनों बैंकों के जो फिजिकल डेबिट कार्ड है उसमें आपको कुछ रिवॉर्ड सिस्टम भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों दोनों बैंकों की ट्रांजैक्शन लिमिट की बात करें दोस्तों तो दोनों ही प्राइवेट बैंक है, तो आपको अच्छा खासा ट्रांजैक्शन लिमिट देखने को मिल जाता है। hdfc bank में जो आपको मिलेनिया डेबिट कार्ड मिलता है उससे आप डेली एक लाख रुपए एटीएम से कैश विड्रॉल कर सकते हैं। और वहीं पे यूपीआई में भी आपको दो वहीं पे यूपीआई में भी आपको एक लाख रुपए का डेली ट्रांजैक्शन का लिमिट मिल जाता है। वहीं पे कोटक महिंद्रा बैंक का जो डेबिट कार्ड है उसमें डिपेंड करता है कि आप फुल केवाईसी वाला अकाउंट ओपन कर रहे हैं या फिर लिमिटेड केवाईसी वाला अकाउंट ओपन कर रहे हैं, उसी तरह से आप ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। अगर आप लिमिटेड केवाईसी वाला अकाउंट ओपन करते हैं तो उसमें आपको पच्चीस हज़ार रुपये आप डेली ट्रांजैक्शन कर पाओगे एटीएम से, और फुल केवाईसी कंप्लीट कर लेते हैं तो वहाँ पे आपका एक लाख रुपये विड्रॉल लिमिट बढ़ जाएगा। दोस्तों क्रेडिट कार्ड के बारे में बात करें तो कोटक महिंद्रा बैंक में एफडी के बेस पे भी आप क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं। वहीं पे hdfc bank की बात करें तो hdfc bank में जो भी क्रेडिट कार्ड का सिस्टम है, या तो आपके बैंक अकाउंट में पैसे काफ़ी अच्छे और खासे होने चाहिए, मेंटेन होने चाहिए, या फिर अगर आपका सिविल स्कोर मेंटेन है, अच्छा है, तो अब आपको जो है क्रेडिट कार्ड का ऑफर देखने को मिलेगा। बट यहाँ पे कोटक महिंद्रा बैंक में अगर आपको तुरंत ही क्रेडिट कार्ड चाहिए तो एफडी करके भी आप क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं। दोस्तों आप बात करते हैं कंक्लूजन के बारे में कि हमें कोटक महिंद्रा बैंक में अकाउंट ओपन करना चाहिए या फिर hdfc bank में अकाउंट ओपन करना चाहिए। तो देखिए, अगर आप अकाउंट को मेंटेन नहीं कर सकते हैं, अगर आपके पास उतने पैसे नहीं हैं जो कि आप मंथली वाइज अपने अकाउंट को मेंटेन करें, तो ऐसे में आपको कोटक महिंद्रा बैंक में अपना अकाउंट ओपन करना चाहिए, Kotak eight one one zero balance account, जिसमें आपको पैसे रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास पैसे हैं तो रखिए, नहीं है तो आप जीरो बैलेंस में भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन वहीं पे अगर आपके पास ज़्यादा पैसे हैं, अगर आप पैसे मेंटेन कर सकते हैं पाँच हज़ार दस हज़ार, तो आप hdfc bank में खाता खोल सकते हैं। hdfc bank का भी सर्विसेज काफ़ी अच्छा है और दोनों के ब्रांचेस है, तो कोई भी आपको दिक्कत नहीं होने वाला है। कोटक महिंद्रा बैंक में अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड का फैसिलिटी मिलता है, जो कि hdfc bank में आपको कोई भी वर्चुअल डेबिट कार्ड देखने को नहीं मिलता है। और आप चाहें तो कोटक महिंद्रा बैंक में फिजिकल डेबिट कार्ड ले सकते हैं अपनी मर्जी से, और अगर आपको नहीं लेना है तो आप नहीं भी ले सकते हैं। लेकिन hdfc bank में खाता खोलेंगे तो आपके घर पे सात दिनों के अंदर ही वेलकम किट आ जाएगा, जिसमें आपका मिलेनिया का डेबिट कार्ड रहेगा और आपके अकाउंट से पाँच सौ नब्बे रुपये कट भी जाएगा। ये एडवांस में ही hdfc bank में कट जाता है। तो hdfc bank में आप खाता खोल रहे हैं तो ये सारे फैसिलिटी और फीचर्स आपको देखने को मिलेगा। और कोटक महिंद्रा बैंक में अगर आप ऑनलाइन खाता खोल रहे हैं तो ये सारे फीचर्स आपको देखने को मिलेगा, जो मैंने आपको पूरा डिटेल में बता दिया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर कुछ चीज़ें छूट गया है, मिस हो गया है, तो मुझे आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कमेंट में रिप्लाई दे दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।